जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Indian oil corporation limited company के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी ने हाल ही में dividend देने की घोषणा की है, तो इस वीडियो में हम लोग इस dividend के बारे में जानेंगे कि dividend कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा, और साथ ही इस कंपनी ने quarter 3 के रिजल्ट के नतीजे भी जारी किए हैं जो कि बेहद अच्छे आए हैं, अनुमान के मुताबिक आए हैं, तो उसके ऊपर भी चर्चा होगी। कुल मिलाकर वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, Indian oil corporation limited जो कंपनी है, भारत में पेट्रोलियम सेक्टर की सबसे अग्रणी कंपनी है और यह कच्चे तेल की रिफाइनरी से लेकर पेट्रोलियम पंप तक पहुंचाने की जो जिम्मेदारी होती है इस कंपनी का है। इसका मार्केट कैप देखेंगे तो 1,14,758 करोड़ रुपया है। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी काफ़ी बड़ी है, समझ में आ गया होगा। लेकिन शेयर प्राइस देखें तो सिर्फ एक सौ इक्कीस रुपया, और आज के दिन थोड़ा सा इसमें गिरावट आया है। अब चूंकि बजट का भी टाइम है आज, तो शेयर प्राइस में हल्का गिरावट स्वाभाविक है। लेकिन ये चूंकि यह सरकारी कंपनी है तो सरकारी कंपनियों का शेयर प्राइस जल्दी जल्दी नहीं बढ़ता है, काफ़ी धीमे रफ्तार से बढ़ता है। फिर भी लोग इस कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं क्योंकि यह कंपनी साल में दो तीन बार dividend देती ही देती है। अगर हाई की बात करें तो यह कंपनी एक सौ बयालीस रुपये का हाई लगा चुका है। यह ऑल टाइम हाई नहीं है, सिर्फ बावन वीक यानी कि साल भर के अंदर जितना अभी तक हाई लगाया है वो हाई है एक सौ बयालीस रुपया। अगर बात करें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की, तो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग इकतीस जनवरी को यानी कि कल हुई थी, और इसी मीटिंग में कंपनी ने इंटरिम dividend देने की घोषणा की है और साथ ही quarter 3 के रिजल्ट के नतीजे भी जारी किए हैं। तो पहले हम लोग इंटरिम dividend के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर quarter 3 के नतीजों पर चर्चा करेंगे। देखिए, कंपनी ने कहा है कि चार रुपये प्रति शेयर dividend देगी, यानी कि एक शेयर पर आपको चार रुपया मिलेगा, और रिकॉर्ड डेट रखा गया है दस फरवरी। अगर आपको इस कंपनी का dividend चाहिए तो आपका नाम कंपनी की रिकॉर्ड लिस्ट में दस फरवरी तक आना चाहिए। अब इंपॉर्टेंट डेट है आठ फरवरी, यानी कि अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर नहीं है और आप इस कंपनी का dividend लेना चाहते हैं तो आठ फरवरी तक अगर आप इस कंपनी का शेयर बाई कर लेते हैं तो आपको भी dividend दिया जाएगा, और बाकी जिनके पास इस कंपनी के शेयर हैं उन्हें तो dividend मिलेगा ही। dividend आपको दो मार्च तक आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। dividend का जो रुपया होता है डायरेक्ट बैंक अकाउंट में आता है, यह एक अच्छी बात है। अगर कुछ dividend की हिस्ट्री की बात करें इसके, तो पिछली बार कंपनी ने ग्यारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को dividend दिया था पाँच रुपया प्रति शेयर, यानी कि एक शेयर पर पिछली बार कंपनी ने पाँच रुपया dividend दिया था। इस बार एक रुपया कम कर दिया है, इस बार सिर्फ चार रुपया ही आपको dividend देने कंपनी जा रही है। अब हम लोग इस कंपनी के quarter 3 के नतीजों पर बात करते हैं। देखिए, quarter 3 के रिजल्ट के लिए मैंने यह चार्ट बनाया हुआ है, इसमें तीन कॉलम है। यह कॉलम quarter 3 के रिजल्ट के नतीजों के लिए है, यह कॉलम पिछले क्वार्टर यानी कि क्वार्टर टू के नतीजों के लिए बनाए गए हैं, और यह जो कॉलम है पिछले साल के जो quarter 3 के नतीजे आए थे उसके लिए यह कॉलम बनाया गया है। quarter 3 में कंपनी का रेवेन्यू बढ़कर एक लाख छियासठ हज़ार आठ सौ बारह करोड़ का हुआ है। जी, कंपनी का मार्केट कैप जिस लिहाज का है उसके हिसाब से कंपनी का रेवेन्यू, खर्चे और जो प्रॉफिट होते हैं वो भी लाख और करोड़ में ही होते हैं। तो इसका रेवेन्यू एक लाख छियासठ हज़ार आठ सौ बारह करोड़ हुआ है quarter 3 में। वहीं क्वार्टर टू की बात करें अर्थात तीन माह पहले, तो कंपनी का रेवेन्यू एक लाख चौंतीस हज़ार चार सौ तिरासी करोड़ का था।
देखिए कितना ग्रोथ हुआ है सिर्फ तीन माह में। वहीं अगर साल भर पहले की बात करें तो सिर्फ एक लाख तीस हज़ार अठहत्तर करोड़ का रेवेन्यू कंपनी का था। लगभग छः लाख के आसपास छः लाख करोड़ कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है साल भर में। अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, इससे शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है। तो quarter 3 में पीएटी यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बासठ सौ इकसठ करोड़ का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में बासठ सौ पैंतीस करोड़ का था। करीब करीब तीस करोड़ मुनाफा हुआ है कंपनी को सिर्फ तीन माह में। और साल भर पहले की बात करें तो साल भर पहले कंपनी का मुनाफा इकतालीस सौ दो करोड़ का हुआ करता था, यानी कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी मुनाफा कंपनी का बढ़ा है। अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें, जो शेयर पर कितना रुपया बढ़ा उसको दर्शाता है, तो quarter 3 में कंपनी का ईपीएस सिक्स पॉइंट सिक्स नाइन रुपया है, वहीं क्वार्टर टू में सिक्स पॉइंट सेवन जीरो था। अर्थात क्वार्टरली स्तर पर देखें तो इसके अर्निंग पर शेयर में थोड़ी सी गिरावट आई है, लगभग एक पैसा के आसपास। वहीं अगर सालाना स्तर पर बात करें तो कंपनी का अर्निंग पर शेयर सिर्फ चार पॉइंट सात पाँच रुपया हुआ करता था, तो सालाना स्तर पर कंपनी का अर्निंग पर शेयर काफ़ी बढ़ा है। अगर कर्जे की बात करें तो कंपनी के ऊपर इस समय Indian Oil Corporation के ऊपर एक लाख आठ हज़ार छः सौ चौंतीस करोड़ रुपये कर्जा है। देखिए, सरकारी कंपनियां जितनी होती हैं उनके ऊपर कर्जा होता ही होता है, क्योंकि अलग अलग सरकार सरकारी कंपनियों को अपने हिसाब से रन, रन कराती हैं, उनके फंड को, उनके पैसों को अपने मन से जहाँ तहाँ लगाती है, जिसके चलते इनके ऊपर कर्जा हमेशा बना रहता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि कंपनी के पास लगभग एक लाख उन्नीस हज़ार चौंसठ करोड़ रुपए का रिजर्व भी है, तो कंपनी जब चाहे अपने कर्जे को रिड्यूस कर सकती है, उसको समाप्त कर सकती है। अब अगर ओवरऑल बात करें तो Indian Oil Corporation जिस सेक्टर की कंपनी है उसमें काफ़ी ग्रोथ है, इसका फ्यूचर हमें ब्राइट नज़र आता है और रिजल्ट भी अच्छे आए हैं। तो बेशक अगर आप इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं तो एक सही समय देखकर बाई कर सकते हैं। और अगर मन में कोई सवाल है, आप कुछ और जानना चाहते हैं तो उसको कमेंट करके जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।